तो चलिए बात करते हैं कि हम एक स्टोरी को नरेट कैसे कर सकते हैं और हमारे राइटर और ऑडियंस के बीच में कौन से टाइप के रिलेशनशिप्स होते हैं। यहाँ पर चार पॉसिबल रिलेशनशिप हो सकते हैं। थर्ड पर्सन नैरेटिव, इस नैरेटिव में सिंगर या राइटर एक स्टोरी टेलर या एक ऑब्जर्वर होता है। तो सिंगर और ऑडियंस के बीच के रिलेशनशिप थोड़ी लॉन्ग डिस्टेंस व्यू के जैसे होती है, जिस चीज़ के वजह से ये ज़्यादा इंटीमेट नहीं होता। तो ये नैरेटिव यूज़ करते समय हम कैरेक्टर्स को ही और शी से रेफर कर सकते हैं। तो आप एग्जाम्पल के लिए द अनफॉरगिवन बाय मेटालिका या Outrunning Karma by Alec Benjamin ये गाने आप रेफर कर सकते हैं, जो थर्ड पर्सन नैरेटिव में लिखे हुए हैं। तो चलिए बात करते हैं फर्स्ट पर्सन नैरेटिव के बारे में। इस नैरेटिव में राइटर या सिंगर खुद के बारे में बात कर रहा होता है। एग्जाम्पल के लिए I loved her so much yet she did not return my love. इसमें कैरेक्टर्स को आई और शी से रेफर किया जाता है। अब सिंगर और ऑडियंस के बीच में थोड़ी इंटीमेसी है, जैसे उन्हें मैं कुछ अपने बारे में पर्सनल चीज़ें बता रहा हूँ। तो अगर यहाँ पे प्रॉपरली देखेंगे तो शी ये डिस्टेंस में मौजूद है। तो स्टोरी टेलर या सिंगर अभी भी एक टाइप ऑफ नरेटर ही है, बस वो अपने और किसी और के बारे में बात कर रहा है। तो एग्जाम्पल के लिए remember to forget by Passenger या Drown by Bring Me the Horizon या नाइट्स बाय एविची, इन गानों को रेफर कर सकते हैं जो फर्स्ट पर्सन नैरेटिव में लिखे हुए हैं। Second person narrative, second person narrative में काफ़ी इंटीमेसी होती है। इसमें आई, मी, अस, वी ऐसे कोई भी प्रोनाउंस का इस्तेमाल नहीं होता है। तो यहाँ पर हम कैरेक्टर को रेफर करने के लिए यू और शी का इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल के लिए you loved her so much yet she did not return your love. तो आप एग्जाम्पल के लिए let her go by Passenger ये गाना सुन सकते हैं जो सेकंड पर्सन नैरेटिव में लिखा गया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सिंगर और ऑडियंस के रिलेशनशिप धीरे-धीरे पास में आ रही है और अगर पिक्चर या फ्रेम को कंसिडर करें तो वो वाइड शॉट धीरे-धीरे क्लोजअप में आ रहा है। डायरेक्ट एड्रेस, ये सबसे इंटीमेट नैरेटिव होता है। एग्जाम्पल के लिए I loved you so much yet you would not return my love. या हम कैरेक्टर्स को रेफर करने के लिए यू और आई यूज़ करेंगे, जिससे हम ऑडियंस के साथ में और भी बेटर कनेक्ट कर पाते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए I don't love you by My Chemical Romance या येलो और sky full of stars by Coldplay या good things fall apart by Illenium and John William, ये गाने रेफर कर सकते हैं।
तो आपने अभी तक एग्जाम्पल्स तो सुन ही लिए होंगे। तो आपने ये तो देखा ही होगा कि कुछ गाने नैरेटिव्स गाने के बीच में भी चेंज करते हैं। जैसे सेकंड पर्सन नैरेटिव में हम अचानक में आई इंट्रोड्यूस करके हम फर्स्ट पर्सन नैरेटिव का इमोशन देते हैं, जिससे हम थोड़ा और कनेक्ट हो पाए। या हम थर्ड पर्सन नैरेटिव से स्टार्ट कर सकते हैं और फर्स्ट पर्सन नैरेटिव में लाके हम पूरे स्टोरी को रेजोल्यूशन दे सकते हैं कि हाँ ये मेरे साथ भी हुआ था। तो songwriting में कोई रूल्स तो नहीं होते, होते हैं तो बस टूल्स। तो आप डिसाइड करेंगे कि आपके ऑडियंस को आपको कौन से जर्नी पे लेके जाना है। आप ऑडियंस के लिए क्या है। थर्ड पर्सन नैरेटिव में ही और शी बात करने वाले, या आप फर्स्ट पर्सन नैरेटिव में आई और शी बात करने वाले, या सेकंड पर्सन नैरेटिव में यू और शी बात करने वाले, या आप डायरेक्ट एड्रेस नैरेटिव में आई और यू बात करने वाले। तो आप अपने फेवरेट सॉन्ग्स जो आज तक कंटिन्यूसली आप सुन रहे हैं उन्हें जाके चेक कर सकते हैं और फिगर आउट कर सकते हैं कि वो गाने कौन से नैरेटिव में लिखे थे। तो मैं आपको अगले सेशन में मिलूंगा।